अच्छाई बुराई, भगवान शैतान सब हमारे अंदर ही है। ये बहुत पुरानी फिलॉसफी है। O Henry की कहानी kaidi इसी सच्चाई को दिखाती है। जीवन के सुख दुख का प्रतिबिंब मनुष्य के मुखड़े पर सदैव तैरता रहता है, लेकिन उसे ढूंढ निकालने की दृष्टि केवल चित्रकार के पास होती है। वह भी एक चित्रकार था। भावना और वास्तविकता का एक अद्भुत सामंजस्य होता था। एक बार उसके मन में आया कि ईसा मसीह का चित्र बनाया जाए। सोचते सोचते एक नया प्रसंग उभर आया। उसके मस्तिष्क में छोटे से ईसा को एक शैतान हंटर से मार रहा है, लेकिन न जाने क्यों ईसा का चित्र बन ही नहीं रहा था। चित्रकार की आँखों में ईसा की जो मूर्ति बनी थी, उसका मानव रूप में दर्शन दुर्लभ ही था। बहुत खोजा, मगर वैसा तेजस्वी मुखड़ा उसे कहीं नहीं मिला। एक दिन उद्यान में टहलते समय उसकी दृष्टि अनाथालय के आठ वर्ष के बालक पर पड़ी। बहुत भोला था, ठीक ईसा की तरह सुंदर और निष्पाप। उसने बालक को गोद में उठा लिया और शिक्षक से आदेश लेकर अपने स्टूडियो में ले आया। अपूर्व उत्साह से उसने कुछ ही मिनटों में चित्र बना डाला। चित्र पूरा कर वो बालक को अनाथालय पहुँचा आया। अब ईसा के साथ शैतान का चित्र बनाने की समस्या उठ खड़ी हुई। वो एक क्रूर चेहरे की खोज में निकल पड़ा। दिन महीनों बीत गए। शराबखानों, गुंडों के अड्डों की खाक छानी, मगर उसको शैतान कहीं न मिला। चौदह वर्ष पूर्व बनाया गया चित्र अभी तक अधूरा पड़ा हुआ था। अचानक एक दिन जेल से निकलते एक कैदी से उसकी भेंट हुई। सावला रंग, बड़े हुए केश, दाढ़ी और विकट हँसी। चित्रकार खुशी से उछल पड़ा। कुछ ले देकर कैदी को चित्र बन जाने तक रुकने के लिए राजी कर लिया। बड़ी लगन से उसने अपना अधूरा चित्र पूरा किया। ईसा को हंटर से मारने वाले शैतान का उसने हूबहू चित्र उतार लिया। महाशय, जरा मैं भी चित्र देखूँ, कैदी बोला। चित्र देखते ही उसके माथे पर पसीने की बूंदें उभर आईं। वो हकलाते हुए बोला, क्षमा कीजिए, आपने मुझे अभी तक पहचाना नहीं। मैं ही आपका ईसा मसीह हूँ। चौदह वर्ष पूर्व आप मुझे अनाथालय से अपने स्टूडियो में लाए थे। मुझे देखकर ही आपने ईसा का चित्र बनाया था। सुनकर कलाकार हतप्रभ रह गया। इस कहानी से पता चलता है कि हमारे अंदर अच्छाई और बुराई दोनों ही होती हैं, पर ये हम पर है हम क्या बने। एक अच्छा ईश्वर भक्त, अच्छा इंसान या एक शैतान।